हे माई क्यूटीज वेलकम बैक तू माई यूटूब चैनल कैसे हो आप लोग आज हम इंका मेक ओवर करने वाले हैं इंगेजमेंट मेकप लूग तो सारे के सारी प्रोडक्ट जहां वो काफी अफॉर्डबल होने वाले हैं जरूरी नहीं आप हाइस ब्रांड के साथ जाके अ एंड ब्रस के थुरू ब्लेंड भी करना है ताकि वह एक हार्ष ना लगे एंड ब्लेंडेबल लगे उसे और जादा इन्हेंस करने के लिए अब हम यूज करेंगे मेवलें फिटमी का कंसीलर जिसे आइब्रोज को और अच्छे से शेप देते वे फील करना है इसके बाद क ब्लेंड करने के लिए आप मिनी क्यूट ब्लेंडर भी यूज कर सकते हो पट मैंने ब्रस यूज किया मुझे ब्रस जो है काफी अच्छे से जमता है जल्दी से पाउडर से सेट कर लेना है वरना क्रीज हो जाएंगा अब में पार्ट जो है आई मेकप तो आप ब्यूटी पैलेट यूज किया डिरेक्ट में ट्रीज पर बॉर कर रही हूं सर्कुलर मोशन में दैन सेकंड जो शेड वो हमारा ब्रॉण चेड रहेगा उसे भी डाल क्रीज पर बफ करेंगे और सर्कुलर मोशन में अ उड्र पर फोकस Kरते वब्लेंड करना है काफी अची से की था तो जल्दी ब्लेंड नहीं हरता बट मैंने फिद भी ब्लैक कलर की साथ मर्च करते वे इसे ब्लेंड कर रहा है और देखो आप धीरे-दीर वह कितना ब्यूटिफुली टरंड हो रहा है हमारा आई मेकप तो आपको भी ऐसी टाइम देते वे ही ब्लेंड करने उसके बास सीमर वाले जो आईशाइडो होते ना ग्रे कलर के वो मैंने सिर्फ आपके हाफ आईलेट पर लगाया है अब हम सिल्वर ग्लिटर अप्लाई करेंगे इनकी हाफ आईलेट पे क्योंकि इनका जो लेंगा था ना वो ग्रेई स्टोन में था तो उसी से मैच करते वे मैंने आई बेका लाइनर यूज कर ली हूँ और आईलाइनर काफी कॉम्प्लिमेट दे रहे हमारे आई मेकप को देन लोवर लैश लाइन में ब्लैक कलर से स्मज करेंगे और पिंक कलर के साथ उसे ब्लेंड कर लेंगे अब हम लैसे को करेंगे ताकि अच्छा का सा फॉल्लूम एड़ हो जाए देन मस्कर अप्लाइ करेंगे जिससे आपकी आई लैसे और भी जादा लिफ्टेट लगेगी अब बार याथी है लैसे की फेक लैसे की इसके बिना हमारा आई मेकप कंप्लीट नहीं होता और इससे लगाने के बादना चार चान लग जाते तो सबसे पहले आपको स सेकेंड टिप्स जो मैंने आपको बताया तो ऐसे आपको छटशटे टिप्स को ध्यान में रखना है और वीडियो एंड तक जरूर देखना वरना कुछ मिस हो जाएगा उसके बाद हम लोवर लेश लाइन को भी जिसे मस्करा से कोटिंग कर लेंगे और जो भी फॉल आउट वगेरा हुए थी ना उसे एक वाइपस के हल्प से अच्छे से क्लीन कर लेना है इससे आपका फेस अच्छे से क्लीन होगा मेकप केकी अन पैची नहीं लगेगा फांडेशन परफेक्टली ग्लाइड होगा इसलिए इस स्टैप को जरूर फॉलो करना है इसके बाद का जो यूट वाइफ का फेशल ओयल भी यूज किया था मेकप को और भी ज़्यादा ग्लोई अन्डूई बनाने के लिए बट वो जो पार्ट है वो इसकीप हो गया जिसके लिए सो सो सॉरी तो नेक्स्ट मैं यूज कर रही हूं प्राइम फाइन का प्राइमर बहुत ही बेस्ट ह कर ले देन प्राइमर लगाना है उसे भी आपको वन मिनेट छोड़ देना है फिर फाउंडेशन अप्लाई करना है यह ट्रिक अप्लाई करोगे ना तो आपका मेकप जो वो टेकिया पैच ही नहीं लगेगा लॉंग लास भी करेगा फिर मैने यूज किया ओलिविया पैनके एक इस्टिक फाउंडेशन जो कि छोड़े-चोड़े दागदबे थे ना इनके चीक्स पे वो इससे इसली मिट गए थे कोई भी करेक्टर की जरुवत नहीं पड़ी थी फिर यह मेरी भतीजी अर्स है जिसके साथ मेरी ब्राइट खेलने लगी थी इसे दुलहन बननी का ब आप इसे 1-28 warm nude और कभी भी आपको ब्र के थुरुप पहले पूरा प्लाइ कर लेना है डॉ ainda करना है वससे फैस्ट बन होगा पहले आपको ब्रस के थुरु ही स्प्रेड करना है flexibility blender से ब्लैंड करो होगी न तो काफली इसली ब्लैंड होगा कहीं पे खम यह ज्यादा प्रोड तो आप में इसा आपको मैच करना है फिर एक दो शेड लाइटर मैंने कंसीलर यूज किया जो कि अगें नेबलीन फिटमी का है 20 सेंड है मेरा शेड इसे में जो भी हाइच पॉइंट है ना हाई राइट करना है जहां पे भी आपको एरिया जैसे अपके अंडर आइज हो गया नोज हो गया माउतेरिया हो गया वहाँ पे मैंने अप्लाई किया है फटा फट से ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड करते जाना और जहां पे अप्लाई किया वहीं पे ब्लेंड करना है पुरे फेस पेस ब्रेट नहीं करना है तो ध्यान रखना हो कि अभी आपको लाइट का फेस थोड़ा वाइट लग रहा होगा पर दीरे-दीरे वह ब्लेंड हो जाएगा इसकी अब्जॉफ कर लेती है ना तो वह लाइट हो जाता है बाद में तो टेंशन ना लीटी है अब बढ़ते हैं फेस कंटूर की तरफ जिससे आपका फेस लिफ्टेड एंड स्लीम लगे तो ब्रीज ओफ दी नोज और आपकी जो डबल चीन होते न वो एंड चीक्स को हाइट करने के लिए इसे यूज किया जाता है तो जहां जाब मैं अप्लाई कर रहे हूं वैसी आपक अगर नीचे की साइट ब्लेंड करोगे ना तो वह काफी बिकार लगते हार्श लाइन क्रेट हो जाता है इसलिए आपको इस डायरेक्शन में ब्लेंड करना है ताकि वह ब्लेंडेबर लगे और मैंने काफी लाइट कंटूर किया है आप देख सकते हैं नोज को थोड़ा मै अब मिरे पास कोई भी क्रीम ब्लश नहीं था तो मैंने लिप्स्टिक ही यूज किया है ऐसे ब्लश और कितना ब्यूटिफुल टरंड हो रहा है ब्लेंड होने के बाद थोड़ा सा नोज पे एंचीन पे भी अप्लाई करेंगे जिससे काफी प्यारा सा क्यूट लुक होगा और क्यूट लुकिंग गल्स बहुत प्यारी लगती यूनो उसके बाद बेग करेंगे बेग नहीं करना है ठंड चल रही है आप कॉमपेक्ट से सेट कर सकतो मैं एडियस को कॉमपेक्ट यूज कर रही हूं सबसे पहले आपको अंडर आइस को सेट करना है क्योंकि यहां पे सटल लगे पॉड्री पॉड्री ना लगे तो इस चीज का भी आपको ध्यान रखना है ज्यादा पॉडर अप्लाई नहीं करना और अच्छे से ब्लेंड कर देना और हां नेक को इसकिप नहीं करना है गाईस सो पॉडर से तो सेट हो के हमारा फेस अब चलिए आगे बढ़त पीस का है तो चिक्स पर अप्लाई कर लोंगी थोड़ा सा क्योंकि की में अप्लाई किया था तो जस्ट sett करने लिए हल्का हल्का सा ब्लाई कर रही हूं बलश को मेरी ब्राइट्ट ना काफी चादा excited थी खुद को देखने के लिए कि कैसा make up को है क्योंकि मैंने उसे mirror नहीं रिखाया था उसके बाद highlighter apply करेंगे face को highlight करने के लिए जो भी आपके highest point है तो मैं काफी affordable सा highlighter use कर रही हूँ यह है Mars का जिसमें आपको 4 sheet available मिलते हैं जिसमें से मैं golden और pinky stone वाला जो है ना उन दोनों को मिला के mix up करके highlight कर रही हूँ तो आपको bridge of the nose, chin हो गया, highest आपका cheekbones हो गया, brow bones हो गया, वहीं पर apply करना है दन फिर से मैं एक बर set कर देती हूँ ताकि वो subtle लगे अब हम brow bones को highlight करेंगे, इसका ये फायदा है कि आपकी brows जो है, वो highest लगेगी, उठी भी लगेगी, जिससे काफी perfect shape आता है और वो highlight भी होगी और inner corner को highlight करने का ये फायदा है कि आपकी eyes जो है, वो थोड़ी bigger लगेगी हमारा eye makeup जो है वो काफी shimmery effect वाला है, तो lips को हम subtle रखेंगे हमेशा आप ये देखेगा, अगर आप eyes ज्यादा darker कर रहे हो या glitter कर रहे हो, तो अपने lips को subtle ही रखना तो मैं nude pink की shade यूज़ कर रही हूँ, जो कि काफी compliment दे रहा है इस makeup को जो guys, my makeup is done, देखो कितना प्यारा और subtle ग्लोई लग रहे है, कुछ भी उबर के नहीं आ रहे है, मैंने इनका मांग ठीका जो है, वो माथा पट्टी के साथ wear कर वाया था, और आगे से curl किया था, पीछे से hair को straight किया था, जो कि काफी suit कर रहा था, और ये कितनी प्यारी लग रही है, इंगेजमेंट के सबसे perfect makeup हुआ है, और मेरी bride काफी खुष थी इस makeup से, काफी प्यारा लग रहा था उनके उपर ये makeup, और मैं उनको नहीं ये poses देने वो रही थी, जो कि उनके उससे नहीं हो पा रहा था, तो काफी हस रही थी, मतलब बलश कर रही थी तो थोड़े मोडे shots हमने लेने के कोशिश किये हैं, काफी प्यारे आए हैं और bride भी काफी खुष है, तो इससे मज़े की बात और क्या हो सकती है, आप दुलन का makeup करो और वो खुष ना हो, तो कोई मज़ा नहीं आएगा न, तो मेरी bride काफी खुष थी, और ये जो necklace set न, वो मीशोग है, तो ये भी affordable है, so guys final look कैसा लगा, comment down जरूर करना और देखा न, हमने कितने affordable makeup product से makeup किया, कोई भी highest brand यूज नहीं किया, काफी प्यारा लग रहा था makeup, तो आप जरूरी नहीं highest के साथ ये अच्छा makeup कर सकते हो, बस makeup करना आना चाहिए, आप कोई भी product से अच्छा makeup कर सकते हो, इनका जो लहंगा है वो gray color में था, तो उसी से match करता हुआ हमने eye makeup किया है, और lips को subtle रखा, तो काफी प्यारा लग रहा था eye makeup, और मैंने पूरा close up में आपको दिया है, detailing में eye makeup बताया है, और अभी bridal season चल रहा है, तो और भी ऐसी bridal makeup देखना चाहते हो, तो comment down करन और हाँ, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like और चैनल को subscribe करना मत भूलना, और भी ऐसी interesting वीडियो के लिए subscribe for more, मिलते हैं next वीडियो में, bye